नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह और आप देख रहे हैं संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल। आज हम अपने करंट अफेयर एनालिसिस में एक खास मिशन की बात करेंगे और ये मिशन जो है ये अंतरिक्ष से जुड़ा हुआ है। हाल ही में क्या है कि देश की जो अंतरिक्ष एजेंसी है यानी जो हमारी ISRO है, उसने एक बड़ा ऐलान किया है, एक घोषणा की है और इसने XPoSat एक मिशन लॉन्च कर रहा है। यानी इसी के संदर्भ में आज हम चर्चा करेंगे और इसके विभिन्न पहलुओं की बात करेंगे। क्योंकि क्या है कि वर्तमान में भारत नित्य या दिन प्रतिदिन अंतरिक्ष के क्षेत्र में नए कीर्तिमान स्थापित कर रहा है और ये जो मिशन है ये उसी क्रम का या उसी का एक द्योतक है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने न्यूज़ के तरफ। न्यूज़ क्या है तो द हिंदू में ये न्यूज़ प्रकाशित हुई है। उस न्यूज़ की हेडलाइंस है, India set to launch its first X-ray polarimeter satellite. ये ISRO का स्टेटमेंट है, यानी ISRO ने कहा है कि हम क्या कर रहे हैं कि जो XPoSat है उसको हम लॉन्च करने जा रहे हैं। और ये जो विषय है, ये जो टॉपिक है, ये हमारे जीएस के पेपर थर्ड के अंतर्गत साइंस टेक के स्पेस खंड से संबंधित है। तो इस कारण से भी क्या है ये महत्वपूर्ण हो जाता है। अब बढ़ते हैं कि आज हम अपने इस करंट सेशन में प्रमुख रूप से किन बातों की चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले यही देख लेंगे कि आखिर ये जो घोषणा की गई है, यानी जो मिशन या जो सैटेलाइट लॉन्च करने की बात कही गई है, ये क्या है, इससे संबंधित जो प्रमुख बातें होंगी उनकी चर्चा करेंगे। और फिर क्या है XPoSat जो ये सैटेलाइट है ये क्या है इसके बारे में देखेंगे, और ये क्या लेके जा रहा है, यानी पेलोड अपने साथ कौन से लेके जा रहा है, और जो ये पेलोड है उसके अंतर्गत जो दो पेलोड हैं पोलिक्स और स्पेक्ट, ये क्या है, इनके बारे में कुछ संक्षिप्त रूप से देखेंगे, इनकी विशेषताएं क्या है, और ये जो मिशन है इसका क्या प्रभाव होगा, हमारे लिए लाभ क्या है। और फिर देखेंगे कि जो पीएसएलवी यानी जो ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान, यानी कि क्या है कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ये क्या होते हैं और इसमें कौन सा पीएसएलवी जा रहा है, इनकी चर्चा आज हम करेंगे। और इस चर्चा के आधार पर एक प्रश्न भी लेंगे और फिर आपसे उसके उत्तर की भी मांग करेंगे। तो बढ़ते हैं, पहले देखते हैं कि आखिर ये न्यूज़ क्या है। तो हाल ही में क्या है कि हमारे देश की जो सर्वोच्च अंतरिक्ष एजेंसी है यानी जो ISRO है, इसने एक घोषणा की और कहा कि भारत अपना पहला X-ray polarimeter satellite लॉन्च करने जा रहा है। ये इसने घोषणा की। अब ये इस कारण से चर्चा में है क्योंकि यह अपने तरह का एक अद्वितीय मिशन है, क्योंकि अभी तक क्या है कि भारत से पहले दुनिया में एक ही केवल देश है जिसने इस तरह का मिशन लॉन्च किया है, और वो देश कौन सा है? वो है यूएसए। तो यूएसए की जो नासा जो अंतरिक्ष एजेंसी है उसने एक इमेजिंग एक्सरे पोलरीमेट्री एक्सप्लोरर यानी आई एक्स पी ई को क्या किया है कि वर्ष 2021 में लॉन्च किया था। तो इस तरह से क्या है कि विश्व का ये पहला इस तरह का क्या है कि polarimeter Satellite है। लेकिन इसके बाद क्या है कि भारत दूसरा ऐसा राष्ट्र है जो इस तरह के मिशन या ऐसे सैटेलाइट को लॉन्च करने जा रहा है। तो क्या है कि यह जो सैटेलाइट मिशन है ये भारत का पहला समर्पित पोलरीमेट्री मिशन है। और इस आधार पर देखें तो XPoSat जो है ये दुनिया का दूसरा इस प्रकार का क्या है कि पोलरीमेट्री मिशन है। तो इस कारण से क्या है कि विश्व में जो भारत की अंतरिक्ष के क्षेत्र में जो साख बन रही है और इस कारण से क्या है कि विश्व में भारत की चर्चा हो रही है। तो इसी कारण से क्या है कि ये न्यूज़ चर्चा में बनी हुई है। अब ये क्या है कि ये जो सैटेलाइट है उसके बारे में थोड़ा सा आपको संक्षिप्त में हम बता रहे हैं कि जो XPoSat है, ठीक है, ये XPoSat है, इसके बारे में क्या है कि इसके अंतर्गत दो पेलोड क्या है कि अंतरिक्ष में भेजे जाने हैं। उनके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं कि ये जो मिशन है इसका आखिर मूल उद्देश्य क्या है। तो मूल रूप से क्या है कि अंतरिक्ष में बहुत सारे एस्ट्रोनॉमिकल क्या है, बॉडीज़ हैं, और उनके द्वारा क्या होता है कि विभिन्न प्रकार के वैद्युत चुंबकीय विकिरण निष्कासित होते हैं। उन्हीं में से क्या है, एक एक्सरे है। तो इसका जो मूल उद्देश्य है वो क्या है कि तीव्र जो एक्सरे स्रोत हैं उनके ध्रुवीकरण यानी पोलराइजेशन की जांच करना इस मिशन का मूल उद्देश्य है। तो ये हमने देख लिया कि इसका उद्देश्य क्या है। अब बात कर लें कि जो XPoSat है, ठीक है, इसके द्वारा कौन से प्रमुख पेलोड को अंतरिक्ष में ले जाया जा रहा है। तो इसमें क्या है कि मुख्य रूप से जो ये XPoSat है इसके द्वारा दो वैज्ञानिक पेलोडों को अंतरिक्ष में स्थापित किया जाएगा। उसमें पहला क्या पेलोड है, वो है पोलिक्स। और जो पोलिक्स को बनाया है, जो इसकी डिज़ाइन या जो निर्माण किया है वो कौन किया है, वो आर आर आई यानी जो रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट है। यानी इस इंस्टीट्यूट की स्थापना किसने की थी, तो इसकी जो स्थापना की थी वो बेंगलोर में हमारे देश के जो बड़े वैज्ञानिक सी बी रमन थे उन्होंने की थी। तो आर आर आई के सहयोग से और इसी के साथ क्या है कि ISRO, ये दोनों ने क्या किया है, कोलैबोरेशन किया है। और ISRO का क्या है कि इसी के अंतर्गत जो you are satellite centre है उन दोनों ने मिलकर इस पोलिक्स के डिज़ाइन और इसके निर्माण को फाइनल किया है, यानी इसको बनाया है। और पोलिक्स की अगर हम बात करें तो जो पोलिक्स पेलोड है ये खगोलीय स्रोतों से उत्पन्न होने वाले लगभग 8 से 30 किलो वोल्ट जो फोटान वाले इसके बीच की ऊर्जा है या इस रेंज की जो ऊर्जा है उसके ध्रुवीकरण, पोलराइजेशन की डिग्री और उसके एंगल, इस प्रकार के जो मानदंड है उनको मापने का कार्य करेगी। और दूसरा जो है वो स्पेक्ट है। जो स्पेक्ट है ये मूल रूप से क्या है कि यह पेलोड जो होगा वो एक्सरे फोटान की 0.8 से लेकर 15 किलो वोल्ट जो ऊर्जा है उसकी सीमा के भीतर समय और स्पेक्ट्रोस्कोपिक जानकारी को प्रदान करेगा। यानी मूल रूप से बात करें तो ये क्या करेगा कि इस क्षेत्र में जो एक्सरे है उसके उत्सर्जन यानी उस वो किस प्रकार से उत्पन्न हो रहा है और कैसे वो एब्जॉर्ब हो रहा है, मूल रूप से उसका परीक्षण करेगा। यानी जो अंतरिक्ष में जो विभिन्न एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज हैं उनके द्वारा एक्सरेज का कैसे उत्सर्जन होता है और उसका कहाँ एब्जॉर्ब होता है, किस प्रकार से होता है, उस चीज़ का ये परीक्षण करेगा। और इसी तरह से क्या है कि इसको मूल रूप से क्या किया जाएगा कि पृथ्वी की कक्षा से अवलोकन के लिए भेजा जाएगा और लगभग 650 किलोमीटर की ऊंचाई पर इसको स्थापित किया जाएगा। यानी क्या है, यह पृथ्वी के लोअर अर्थ ऑर्बिट में स्थापित किया जाएगा। और ये क्या होता है कि पृथ्वी की सतह से लगभग 500 से लेकर 700 किलोमीटर वाला जो दूरी है या जो ऊंचाई है उसको हम बोलते हैं। तो इसी क्या है कि पृथ्वी के लोअर अर्थ ऑर्बिट में ये पेलोड स्थापित किया जाएगा और इसे लगभग 6 डिग्री के झुकाव पर स्थापित किया जाना है। और जो मिशन का ये जीवन होगा, यानी जो ये मिशन तय किया गया है, इसका एक लाइफ टाइम तय किया गया है जिसकी क्या है सीमा 5 इयर्स है, यानी ये 5 वर्षों तक कार्य करेगा। दूसरी अगर हम बात करें जो XPoSat है, इस पे मौजूद पेलोड पृथ्वी की छाया के माध्यम से अंतरिक्ष यान के क्या है कि पारगमन के दौरान, यानी जो ग्रहण अवधि होती है उसके दौरान एक्सरे स्रोतों का निरीक्षण करेंगे। और इस जो सैटेलाइट है इसका जो क्या किया जाएगा, यह जो सैटेलाइट है ये श्रीहरिकोटा के जो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है वहां से क्या किया जाएगा, प्रक्षेपित किया जाएगा। तो इस तरह से क्या है कि इससे संबंधित ये कुछ प्रमुख बातें हैं। अब इसके उपयोग की बात कर लेते हैं। तो जो XPoSat है इसके द्वारा ब्रह्मांड में जो लगभग 50 से सबसे बड़े चमकीले ज्ञात जो स्रोत हैं उनका ये अध्ययन करेगा। जैसे उसी में से अगर कुछ उदाहरण लें तो पल्सर है, ब्लैक होल्स हैं, सक्रिय जो गैलेक्सिक नाभि हैं उनके बारे में, और गैर थर्मल को जो सुपरनोवा अवशेष होते हैं उनके बारे में ये अध्ययन करेगा। क्योंकि इनका क्या होता है, तापमान बहुत ही अधिक होता है और जिस बॉडी का तापमान जितना अधिक होगा उसका वेवलेंथ उतना कम होता है। तो हो सकता है कि इस तरह के भी प्रश्न आपसे पूछ ले कि किसी भी एस्ट्रोनॉमिकल बॉडी और उसके तापमान और वेवलेंथ में क्या संबंध होता है। अब हम बात कर लेते हैं कि पीएसएलवी यानी जो क्या है कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, आखिर ये क्या है। तो ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान ये मूल रूप से क्या है कि जिसके द्वारा क्या है कि ये XPoSat भेजा जाना है, यानी जो हमारे पोलिक्स है और दूसरा जो पेलोड है इसको अंतरिक्ष में स्थापित किया जाना है। तो हम पीएसएलवी के बारे में थोड़ा देख लें तो ये चार चरणों वाला पीएसएलवी प्रक्षेपण यान है जिसकी लंबाई कितनी है, लगभग 44.4 मीटर है। दूसरी बात करें तो इसमें दो ठोस प्रणोदक और दो तरल प्रणोदक चरणों द्वारा ये संचालित है। और पीएसएलवी की जो पहली विकासात्मक उड़ान है पीएसएलवी डी वन, यानी यह 20 सितंबर 93 को हुई थी, लेकिन उस समय ये उड़ान असफल हो गई थी। उसके बाद में दो और विकासात्मक उड़ानों के बाद इसको क्या किया गया कि वाणिज्यिक प्रक्षेपण शुरू हुआ और जिनमें से दो सक्सेस हुए, सफल हुए। तो इस तरह से क्या है कि इसके बारे में है। दूसरी बात करें, पीएसएलवी का जो उपयोग है ये कई ISRO के मिशनों में किया गया है, यानी लॉन्च करने के लिए किया गया है, जिसमें प्रमुख रूप से चंद्रयान वन है, चंद्रमा मिशन है, मंगलयान या मंगल ऑर्बिट जो मिशन था उसमें किया गया, साथ ही क्या आदित्य एल वन जो मिशन था उसमें किया गया। और अभी जो ये होना है यानी जो XPoSat भेजा जाना है तो इसकी क्या है कि ये इसकी साठवीं उड़ान है, यानी इसके पहले क्या है कि लगभग 59 सफल ये उड़ानें भर चुका है। तो इस तरह से क्या था कि ये पीएसएलवी से संबंधित कुछ प्रमुख बातें हैं। और इसी चर्चा पर आपके लिए एक प्रश्न लेते हैं। प्रश्न क्या है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, एक्सरे लाखों डिग्री सेल्सियस वाली वस्तुओं से आती है, जैसे पल्सर, गैलेक्टिक सुपरनोवा अवशेष, ब्लैक होल, इस तरह से। दूसरा स्टेटमेंट है XPoSat, देखिए सैट का मतलब ये सैटेलाइट है, ठीक है, भारत का पहला और दुनिया का एकमात्र पोलरीमेट्री मिशन है जिसका उद्देश्य चरम स्थितियों में उज्जवल खगोलीय एक्सरे स्रोतों की विभिन्न गतिशीलता का अध्ययन करना है। उपरोक्त में से कौन सा से कथन सही है? पहला विकल्प है केवल एक, दूसरा है केवल दो, सी है एक और दो दोनों, और डी है न तो एक और न ही दो। तो इस तरह से क्या है कि आज की चर्चा पर यह प्रश्न था।
तो आज हमने चर्चा किया जो एक्सपो जो सैटेलाइट है इसके बारे में और इसके विभिन्न पहलुओं पर बात की। इससे संबंधित हो सकता है कि आने वाले समय में अन्य इन्फॉर्मेशन और भी मिले। तो आज हमने जो भी समझा उसको आप देख सकते हैं, उस पर क्या है कि मेंस के भी प्रश्न आप लिख सकते हैं। तो आज इस चर्चा में इतना ही। नए चर्चा में एक नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें। इसके लिए धन्यवाद।